दोस्तों, भारत सरकार ने svamitva sampatti card को लॉन्च कर दिया है, जिसे दोस्तों सभी को डाउनलोड करना जरूरी है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप svamitva sampatti card को ऑनलाइन डाउनलोड करेंगे और इसे डाउनलोड करने का क्या-क्या बेनिफिट मिलेगा, सब कुछ इस वीडियो के अंदर हम जानने वाले हैं। तो उसके लिए बस आप क्या करो, इस वीडियो को लाइक कर दो एंड कंटिन्यू गाइस इस वीडियो को देखते रहो। दोस्तों सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने डिजी लॉकर का जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है उसे ओपन कर लिया है। यहाँ पर दोस्तों ट्वीट करके यह बताया गया है कि svamitva property card अब आप ऑनलाइन डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड होना शुरू हो चुका है, यहाँ पर ट्वीट करके बताया गया है। तो कैसे आप डाउनलोड करेंगे, इसका क्या-क्या बेनिफिट मिलेगा, वो सब मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। दोस्तों svamitva property card को अपने फोन में डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर से डिजी लॉकर नेम का यह ऐप डाउनलोड करना है, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऐप है, ठीक है। उसके बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। ओपन करेंगे तो इस प्रकार से आपके सामने इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको गेट स्टार्टेड के ऊपर क्लिक करना है। अब दो ऑप्शन आएगा, एक है साइन इन का, दूसरा है क्रिएट अकाउंट का। अगर डिजी लॉकर के अंदर आपका पहले से ही अकाउंट है तो आप साइन इन कर सकते हैं। अगर पहली बार आपने डिजी लॉकर ऐप को डाउनलोड किया है तो आपको क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना होगा, जिसके लिए दोस्तों आपके आधार कार्ड पर जो आपका नाम दिया गया है उसे यहाँ पर एंटर करना है। आपके आधार कार्ड में जो आपका डेट ऑफ बर्थ है उसे यहाँ पर डालना है। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, मेल फीमेल अदर, ठीक है। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर टाइप कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों आपको छह डिजिट का एक कोई भी पिन सेट कर लेना है, जिसे दोस्तों आपको याद रखना है, क्योंकि डिजी लॉकर अकाउंट में लॉगिन करेंगे तो ये पिन की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो आपको यहाँ पर अपना पिन सेट करना है और उसे याद रखना है। यहाँ पर आपको अपना एक ईमेल आईडी डाल देना है और लास्ट में दोस्तों यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डाल देना है। ये सब चीजें डालने के बाद आपको सबमिट के ऊपर क्लिक करना है और अपना जो अकाउंट है उसे एक बार यहाँ पर क्रिएट कर लेना है। एक बार दोस्तों आपका अकाउंट क्रिएट हो जाता है, फिर आपको साइन इन करना होगा। साइन इन करने के लिए आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर टाइप करना है और नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद दोस्तों अकाउंट क्रिएट करते समय जो आपने छह डिजिट का पिन बनाया था, जो क्रिएट किया था, उसे यहाँ पर टाइप करना है और साइन इन के ऊपर क्लिक कर लेना है। साइन इन करने के बाद दोस्तों आपके सामने यह एप्लीकेशन इस प्रकार से खुलकर आ जाता है। अब आपको यहाँ पर दोस्तों svamitva property card को डाउनलोड करने के लिए सर्च के बटन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों सर्च का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको टाइप करना है प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट। तो यहाँ पर दोस्तों हमने टाइप कर लिया है प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट और सर्च करेंगे तो जिस जिस स्टेट में दोस्तों प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट यहाँ पर डाउनलोड हो रहा है वो सभी स्टेट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, सिक्किम, आंध्र प्रदेश, हरियाणा और यहाँ पर उड़ीसा का भी दिया हुआ है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जम्मू कश्मीर, लद्दाख का, गुजरात का, महाराष्ट्र का और काफ़ी सारे स्टेट यहाँ पर हैं, कर्नाटका का भी है, मतलब कि बहुत सारे स्टेट का यहाँ पर आपको नाम देखने को मिल जाएगा। अब जिस स्टेट का दोस्तों आप अपना प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट या फिर svamitva property card download करना चाहते हैं उस स्टेट को आपको यहाँ पर सबसे पहले सिलेक्ट करना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए हम अपना महाराष्ट्र डाउनलोड करना चाहते हैं तो महाराष्ट्र के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार से यह ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना जो property card वेरिफिकेशन नंबर है उसे यहाँ पर टाइप करना है और गेट डॉक्यूमेंट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों जो आपका प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट है यानी कि svamitva property card है वो यहाँ पर डाउनलोड हो जाता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब इसे अगर आप अपने गैलरी में डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर डाउनलोड का बटन है, इसके ऊपर क्लिक करके तुरंत आप इसे अपने गैलरी के अंदर सेव कर सकते हैं। समझ गए? तो इस प्रकार दोस्तों आप यहाँ पर अपना svamitva property card download कर सकते हैं। और एक जरूरी बात दोस्तों, अलग अलग स्टेट में ना ये जो डाउनलोड करने का प्रोसेस है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। जैसे कि यहाँ पर हम कोई और स्टेट को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने ये छत्तीसगढ़ को ओपन कर रखा है। इसमें दोस्तों आपसे कई चीजें मांगा जा रहा है, जैसे कि खासरा नंबर हो गया और आपको अपना जिला सेलेक्ट करना होगा, तहसील सेलेक्ट करना होगा, यहाँ पर विलेज सेलेक्ट करना होगा, फिर जाके आपका डाउनलोड होगा। ठीक है, तो ऐसे अलग अलग स्टेट में थोड़ा सा जो प्रोसेस है ना वो अलग होता है। यहाँ पर मैं एक और ओपन कर लेता हूँ, जैसे कि मध्य प्रदेश का आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसमें आपको C R L I D डालना होगा, उसके बाद आपका यहाँ पर डाउनलोड होगा। तो ऐसे ही अलग अलग स्टेट का दोस्तों डाउनलोड करने का जो प्रोसेस है वो थोड़ा सा अलग है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको चेक कर लेना है आपके स्टेट में किस प्रकार से ये svamitva property card download हो रहा है। और एक जरूरी बात मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, यहाँ पर हम अपना ये जो ट्विटर हैंडल है वापस से ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों ये जो ट्वीट करके हमें बताया गया है तो यहाँ पर कुछ स्टेट का नाम दिया गया है। इसी इसी स्टेट में दोस्तों अभी ये svamitva property card download हो रहा है। बाकी जिस स्टेट का यहाँ पर नाम नहीं है उस स्टेट में दोस्तों अभी ये डाउनलोड होने का जो प्रोसेस है वो अभी शुरू नहीं किया गया है। ठीक है, आप यहाँ पर देख लेना, अगर आपके स्टेट का नाम है तो आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आपको दोस्तों यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, बाय बाय एंड टेक केयर।